Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग 11 जून 2023 यानी कि आज के टॉप Current Affairs को पढ़ने वाले हैं। साथ ही हम लोग इससे रिलेटेड Static gk के क्वेश्चंस को भी पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आपको daily current affairs और मंथली और वीकली Current Affairs की वीडियो यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाती हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। आपको हर तरह के क्वेश्चंस यहाँ पर मिलने मिलने वाले हैं। आप यदि किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साथ ही फ्रेंड्स, यदि आपने इससे पहले की Current Affairs की वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट लिंक दिया हुआ है, वहां पर जाकर आप सारी वीडियोज़ को देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, सरकार ने बिजली क्षेत्र में उभरती प्रौद्योगिकियों की शीघ्रता से पहचान करने और उन्हें देश के भीतर और बाहर तैनाती के लिए स्वदेशी रूप से विकसित करने के लिए M A H I R launch किया है। माहिर का फुल फॉर्म क्या होता है? ए उन्नत और उच्च स्वदेशी अनुसंधान पर मिशन, बी उन्नत और उच्च प्रभाव नवीकरणीय मिशन, सी उन्नत और उच्च प्रभाव अनुसंधान पर गतिशील, डी उन्नत और उच्च प्रभाव अनुसंधान पर मिशन। तो right answer option number D हो जाएगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, सरकार ने बिजली क्षेत्र में उभरती प्रौद्योगिकियों की शीघ्रता से पहचान करने और उन्हें देश के भीतर और बाहर तैनाती के लिए स्वदेशी रूप से विकसित करने के लिए उन्नत और उच्च प्रभाव अनुसंधान माहिर पर मिशन शुरू किया है। मिशन का उद्देश्य बिजली क्षेत्र में नवीनतम और उभरती प्रौद्योगिकियों के स्वदेशी अनुसंधान, विकास और प्रदर्शन को सुविधाजनक बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, राज्य द्वारा संचालित एन एच पी सी ने राज्य में पंप स्टोरेज योजनाओं और अन्य नवीकरणीय ऊर्जा आर ई स्रोत परियोजनाओं के विकास के लिए किस राज्य के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? A Maharashtra, B Tamil Nadu, C Gujarat, D Himachal Pradesh. तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र के साथ। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, राज्य द्वारा संचालित एन एच पी सी ने राज्य में पंप स्टोरेज योजनाओं और अन्य नवीकरणीय ऊर्जा आर ई स्रोत परियोजनाओं के विकास के लिए ऊर्जा विभाग महाराष्ट्र के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। एम ओ यू में कुल 7,350 मेगावाट के चार पंप स्टोरेज प्रोडक्ट्स पी एस पी के विकास की परिकल्पना की गई है, अर्थात कालू 1150 मेगावाट, सावित्री 2250 मेगावाट, जालौन 2400 मेगावाट और केंगड़ी 1550 मेगावाट के साथ साथ अन्य आर ई स्रोत राज्य में परियोजनाएं। इन परियोजनाओं से राज्य में लगभग 44,000 करोड़ रुपए का निवेश और लगभग 7,000 प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रोजगार आकर्षित होंगे।
महाराष्ट्र के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई, मुख्यमंत्री हैं एकनाथ शिंदे और राज्यपाल हैं यहाँ के रमेश बैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न में से किस राज्य ने पांचवें खाद्य सुरक्षा सूचकांक में छोटे राज्यों में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? A Tripura, B Goa, C Assam, D Manipur. तो राइट आंसर हो जाएगा option number B Goa. Important points हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मंडाविया ने विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस पर पांचवें राज्य खाद्य सुरक्षा सूचकांक का अनावरण किया है। खाद्य सुरक्षा सूचकांक खाद्य सुरक्षा के छह अलग अलग पहलुओं में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदर्शन का मूल्यांकन करता है। बड़े राज्यों में केरल ने शीर्ष रैंकिंग हासिल की, उसके बाद पंजाब और तमिलनाडु का स्थान रहा। छोटे राज्यों में गोवा नेता के रूप में उभरा, उसके बाद मणिपुर और सिक्किम का स्थान रहा। इसके अतिरिक्त जम्मू और कश्मीर, दिल्ली और चंडीगढ़ ने केंद्र शासित प्रदेशों में क्रमशः पहला, दूसरा और तीसरा स्थान हासिल किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कितने रुपए के कुल परिव्यय के साथ बीएसएनएल के तीसरे पुनरुद्धार पैकेज को मंजूरी दी है? ए उनसठ हजार करोड़, बी उनहत्तर हजार करोड़, सी उनासी हजार करोड़, डी नवासी हजार करोड़। तो right answer option number D हो जाएगा नवासी हजार करोड़ रुपए के कुल परिव्यय के साथ। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नवासी हजार सैंतालीस करोड़ रुपए के कुल परिव्यय के साथ बीएसएनएल के लिए तीसरे पुनरुद्धार पैकेज को मंजूरी दे दी है, जिसमें इक्विटी इन्फ्यूजन के माध्यम से फोर जी फाइव जी स्पेक्ट्रम का आवंटन शामिल है। बीएसएनएल की अधिकृत पूंजी को एक लाख पचास हजार करोड़ रुपए से बढ़ाकर दो लाख दस हजार करोड़ रुपए किया जाएगा। कैबिनेट ने कंपनी के लिए इक्विटी इन्फ्यूजन के जरिए फोर जी और फाइव जी स्पेक्ट्रम के आवंटन को भी मंजूरी दे दी है। इस स्पेक्ट्रम आवंटन के साथ बीएसएनएल अखिल भारतीय फोर जी और फाइव जी सेवाओं के साथ साथ विभिन्न कनेक्टिविटी परियोजनाओं के तहत ग्रामीण और अछूत गांवों अछूते गांवों में फोर जी कवरेज प्रदान करने में सक्षम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से किसने एक स्वस्थ और व्यसन मुक्त भारत को बढ़ावा देने के लिए व्यसन मुक्त अमृतकाल अभियान शुरू किया? ए केंद्रीय जांच ब्यूरो, बी राष्ट्रीय महिला आयोग, सी राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग, डी स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं।
राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग N C P C R ने एक स्वस्थ और व्यसन मुक्त भारत को बढ़ावा देने के लिए व्यसन मुक्त अमृतकाल अभियान शुरू किया है। यह अभियान N C P C R द्वारा तंबाकू मुक्त भारत एक नागरिक समूह के साथ साझेदारी में आयोजित किया गया है। इस अभियान का उद्देश्य पहलों और आउटरीच गतिविधियों के माध्यम से तंबाकू और नशा मुक्त वातावरण के लिए बच्चों के अधिकारों की रक्षा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, पोलावरम परियोजना के पहले चरण को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार ने आंध्र प्रदेश को कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? ए ग्यारह हजार नौ सौ ग्यारह करोड़, बी बारह हजार नौ सौ ग्यारह करोड़, सी तेरह हजार नौ सौ ग्यारह करोड़, डी बारह हजार नौ सौ तेरह करोड़। तो right answer option number C B हो जाएगा बारह हजार नौ सौ ग्यारह करोड़। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पोलावरम परियोजना के पहले चरण को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार आंध्र प्रदेश को बारह हजार नौ सौ ग्यारह करोड़ रुपए मंजूर करने पर सहमत हो गई है। बारह हजार नौ सौ ग्यारह करोड़ रुपए की स्वीकृत राशि में डायाफ्राम की दीवार के निर्माण के लिए दो हजार करोड़ रुपए भी शामिल हैं, जो बाढ़ के कारण बह गई थी। पोलावरम परियोजना आंध्र प्रदेश में गोदावरी नदी पर एक निर्माणाधीन बहुउद्देशीय सिंचाई परियोजना है। Next question, in friends Andhra Pradesh से रिलेटेड पॉइंट्स हैं। राजधानी है आंध्र प्रदेश की अमरावती, मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी और राज्यपाल हैं यहाँ के अब्दुल नजीर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, किस कंपनी ने 2030 तक भारत की संभावित यूएसडी वन ट्रिलियन इंटरनेट अर्थव्यवस्था को एक प्रमुख बढ़ावा देते हुए भारत के 12 राज्यों में कम सेवा वाले समुदायों के लिए इंटरनेट का उपयोग प्रदान करने के लिए एयर जल्दी नेटवर्क के साथ सहयोग किया सहयोग किया है? ए माइक्रोसॉफ्ट, बी ग्रहण, सी एडोब, डी गूगल। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A Microsoft company ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने 2030 तक भारत की संभावित यूएसडी वन ट्रिलियन इंटरनेट अर्थव्यवस्था को एक प्रमुख बढ़ावा देते हुए भारत के 12 राज्यों में कम सेवा वाले समुदायों के लिए इंटरनेट एक्सेस प्रदान करने के लिए एयर जल्दी नेटवर्क के साथ सहयोग किया है। एमओयू के तहत कंपनियां निजी, सार्वजनिक, गैर लाभकारी क्षेत्रों के सहयोग से एक मौलिक अधिकार के रूप में हाई स्पीड इंटरनेट और सार्थक कनेक्टिविटी तक पहुंच का को आगे बढ़ाएंगी। एमओयू में आगे रेखांकित किया गया है कि वे ब्रॉडबैंड अपनाने और डिजिटल परिवर्तन के लिए समाधान तैयार करेंगे जो बदले में भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में कम सेवा वाले समुदायों को लाभान्वित करेगा।
अगले तीन वर्षों में सहयोग का मुख्य फोकस तीन नए राज्यों तेलंगाना, छत्तीसगढ़ और ओडिशा में एयर जल्दी नेटवर्क का विस्तार करना होगा, जिसमें बारह राज्यों में नेटवर्क स्थानों की संख्या चालीस से बढ़कर बासठ हो जाएगी। यह नौ राज्यों में वायरलेस और वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर का विस्तार करके और कम सेवा प्राप्त उपयोगकर्ताओं के लिए कनेक्टिविटी प्रावधान तक पहुंच बनाकर एयर जल्दी की उपस्थिति को मजबूत करने पर भी ध्यान केंद्रित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किसने सागर परिक्रमा पहल के सातवें चरण की शुरुआत की है? A Purushottam Rupala, B Piyush Goyal, C Jitendra Singh, D Suresh Prabhu. Right answer हो जाएगा option number A Purushottam Rupala ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने सागर परिक्रमा पहल के सातवें चरण की शुरुआत की है। सागर परिक्रमा चरण सात केरल के तटीय क्षेत्रों और लक्षद्वीप के केंद्र शासित प्रदेश शासन को कवर करेगा। अनूठी पहल का उद्देश्य पूर्व निर्धारित समुद्री मार्ग के माध्यम से पूरे देश में तटीय क्षेत्रों का दौरा करना, मछुआरों, मछली किसानों और सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों के लिए उनकी चिंताओं को दूर करने और मत्स्य पालन क्षेत्र की उन्नति के लिए सुझाव एकत्र करना है। सागर परिक्रमा के पहले चरण की यात्रा पाँच मार्च 2022 को मांडवी, गुजरात से शुरू हुई है और अब तक सागर परिक्रमा के छह चरणों में गुजरात के तटीय क्षेत्र दमन और दीव, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, अंडमान और निकोबार दौरा किया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, मर्सर के रहने की लागत सर्वेक्षण 2023 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा शहर प्रवासियों के लिए वैश्विक स्तर पर सबसे महंगा शहर है? तो ऑप्शन है इसके A London, B Hong Kong, C Zurich, D Singapore. तो right answer option number B हो जाएगा हांगकांग। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। मर्सर के कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे 2023 के अनुसार मुंबई को प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर माना गया है। मुंबई के बाद नई दिल्ली और बेंगलुरु जैसे शहर भारत में प्रवासियों की सबसे महंगी सूची में दूसरे और तीसरे स्थान पर आते हैं। Mercer's cost of living survey पांच महाद्वीपों के 227 शहरों में किया गया था। मर्सर्स के 2023 कॉस्ट ऑफ लिविंग सर्वे में मुंबई को वैश्विक रैंकिंग एक सौ सैंतालीस, नई दिल्ली को एक सौ उनहत्तर, चेन्नई को एक सौ चौरासी, बेंगलुरु एक सौ नवासी, हैदराबाद दो सौ दो, कोलकाता दो सौ ग्यारह और पुणे दो सौ तेरह पर स्थान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, आरबीआई की नवीनतम मौद्रिक नीति समिति की रिपोर्ट के अनुसार सीमांत स्थायी सुविधा दर क्या है?
ए छः पॉइंट दो पाँच प्रतिशत, बी छः पॉइंट पाँच प्रतिशत, सी छः पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत, डी पाँच सात पाँच पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सी छः पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आरबीआई ने F Y twenty four G D P growth के अनुमान को छः पॉइंट पाँच प्रतिशत पर बरकरार रखा, जबकि उम्मीद है कि F Y twenty four C P I मुद्रास्फीति पाँच पॉइंट एक प्रतिशत रहेगी। वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए वास्तविक जीडीपी वृद्धि अनुमान छः पॉइंट पाँच प्रतिशत रहने की अनुमान लगाया गया है। पहली तिमाही में आठ प्रतिशत, दूसरी तिमाही में छः पॉइंट पाँच प्रतिशत, तीसरी तिमाही में छः प्रतिशत और चौथी तिमाही में पाँच पॉइंट सात प्रतिशत रहने का अनुमान है। सीमांत स्थायी सुविधा दर और बैंक दर छः पॉइंट पचहत्तर प्रतिशत पर अपरिवर्तित है। एमपीसी की अगली बैठक आठ से दस अगस्त दो हज़ार तेईस के दौरान निर्धारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, सिडबी ने एमएसएमईएस को वित्तीय समाधान प्रदान करने के लिए किस बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? A South Indian Bank, B Axis Bank, C Yes Bank, D H D F C Bank. तो right answer option number D हो जाएगा H D F C bank के साथ। इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी ने एमएसएमईएस को वित्तीय समाधान प्रदान करने के लिए H D F C bank के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। एम ओ यू के ओ यू के तहत सिडबी और H D F C bank सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों M S A M E M S M E के तहत ग्राहकों को पूर्ण वित्तीय उत्पाद और सेवाएं प्रदान करने के लिए मिलकर काम करेंगे। समझौता ज्ञापन एम एस एम ई को निर्बाध तरीके से पूर्ण वित्तीय समाधान प्रदान करने की सुविधा प्रदान करेगा। यह व्यवस्था एम एस एम ई एस को दोनों बैंकों के वित्तीय उत्पादों और सेवाओं का लाभ उठाने में सक्षम बनाएगी। H D F C bank के बारे में पढ़ लेते हैं। H D F C bank की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे हुई थी। इसके संस्थापक हैं हसमुख भाई पारेख। मुख्यालय है इसका मुंबई महाराष्ट्र में और इसके एमडी और सीईओ हैं शशिधर जगदीशन। इसके अध्यक्ष हैं अतुल चक्रवर्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यूपीआई लेन देन के लिए आधार आधारित प्रमाणीकरण किसने लॉन्च किया है जो उपयोग उपयोगिताओं को बिना डेबिट कार्ड के अपना यूपीआई पिन सेट करने की अनुमति देगा? A PhonePe, B Google Pay, C Paytm, D Bhim. तो राइट आंसर हो जाएगा option number B Google Pay ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। गूगल ने यूपीआई लेन देन के लिए आधार आधारित प्रमाणीकरण लॉन्च किया है जो उपयोगकर्ताओं को डेबिट कार्ड के बिना अपना एकीकृत भुगतान इंटरफेस यूपीआई पिन सेट करने की अनुमति देगा।
आधार का उपयोग कर यूपीआई के लिए समर्थन राष्ट्रीय भुगतान निगम एनपीसीआई के माध्यम से काम करेगा। आधार के माध्यम से यूपीआई को ऑनबोर्ड करने के इच्छुक उपयोगकर्ताओं को यह सुनिश्चित करने की आवश्यकता होगी कि यूआईडीएआई के साथ पंजीकृत उनके फ़ोन नंबर और उनके बैंक समान है और उनका बैंक खाता आधार से जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से किसने भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई गैर बैंकिंग वित्त कंपनियों एनबीएफसी लाइसेंस की प्राप्ति के बाद अकाउंट एग्रीगेटर एए सेवाएं शुरू की हैं? तो ऑप्शंस हैं इसके PhonePe, B Google Pay, C Paytm, D Bhim. तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए फ़ोनपे ने। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। फिनटेक प्रमुख फ़ोनपे ने भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों एनबीएफसी लाइसेंस की प्राप्ति के बाद अकाउंट एग्रीगेटर एए सेवाओं की शुरुआत की है। कंपनी ने इसे अपने पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी फ़ोनपे टेक्नोलॉजी सर्विसेज के जरिए लॉन्च किया है। फ़ोनपे को 2021 में एक खाता एग्रीगेटर के रूप में संचालित करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई की स्वीकृति प्राप्त हुई। खाता एग्रीगेटर सेवाएं भारतीय उपभोक्ताओं को अपने सभी वित्तीय डेटा जैसे कि बैंक विवरण, बीमा पॉलिसी और विनियमित वित्तीय संस्थानों के साथ टैक्स फाइलिंग पर सहमति देने और साझा करने की अनुमति देगी। फ़ोनपे टेक्नोलॉजी सर्विसेज ने अपना उत्पाद सूट और एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस भी लॉन्च किया है। फिनटेक कंपनी ने फ़ोनपे उपभोक्ता एप्लीकेशन के भीतर एक अकाउंट एग्रीगेटर माइक्रो एप्लीकेशन बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विश्व प्रत्यायन दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ए छः जून, बी सात जून, सी आठ जून, डी नौ जून। तो यह मनाया जाता है फ्रेंड्स नौ जून को। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। विश्व प्रत्यायन दिवस हर साल 9 जून को मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य स्वास्थ्य सेवा प्रयोगशालाओं, प्रमाणन निकायों और अनुरूपता मूल्यांकन सेवाओं जैसे उद्योगों में क्षमता, विश्वसनीयता और विश्वसनीयता सुनिश्चित करने के लिए सुनिश्चित करने में मान्यता के मूल्य और लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। 2023 में इसकी थीम रही है प्रत्यायन वैश्विक व्यापार के भविष्य का समर्थन करना। विश्व प्रत्यायन दिवस डब्ल्यू ए डी पहली बार 9 जून 2008 को मनाया गया था। यह अंतर्राष्ट्रीय प्रत्यायन फोरम ए आई ए एफ और अंतर्राष्ट्रीय प्रयोगशाला प्रत्यायन सहयोग I L A C द्वारा मान्यता के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने और उत्पादों, सेवाओं और प्रणालियों की गुणवत्ता, सुरक्षा और विश्वसनीयता सुनिश्चित करने में इसकी भूमिका के रूप में स्थापित किया गया था।
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।